Hello guys, welcome to my channel. और इस वीडियो में हम बात करेंगे potential energy of a system of charges की। तो एक सिस्टम ऑफ चार्जेस है, उसमें दो हो सकता है, दो चार्ज हो, तीन चार्ज हो, कितने भी चार्ज का सिस्टम हो सकता है। तो उस सिस्टम का, सिस्टम ऑफ चार्ज का कितना, कितनी POTENTIAL ENERGY इस पर डिस्कस करेंगे। ओके, फिर हम उस पर रिजल्ट देखेंगे उसका कि अगर ये POTENTIAL ENERGY सिस्टम की पॉजिटिव है तो क्या होगा, नेगेटिव है तो क्या होगा। ठीक है, एक आइडिया देता हूँ आपको कैसे निकलेगी POTENTIAL ENERGY। तो जैसा कि आप ग्रेविटेशन में करते हैं ना, देखो जब आप क्या करते हो ग्रेविटेशन में, एक ब्लॉक है सपोज ये, ठीक है, एक मास है, इसने इसको क्या किया है, मास है ये, ठीक है, इसको आपने उठा के एक हाइट तक रखा, ठीक है, आपने एक हाइट तक रखा, एच हाइट तक, तो क्या होता है तब, और acceleration due to gravity जी है, ठीक है, इसका वेट एम जी है, ठीक है, तो आपने कितना वर्क डन किया इस पर, तो आपने एम जी एच वर्क किया, और यही क्या हो जाता है as a, as a POTENTIAL ENERGY इसमें स्टोर हो जाती है, ठीक है, एज अ POTENTIAL ENERGY इसमें स्टोर हो जाती है। तो वही हम करेंगे, ठीक है, जो वर्क करना होगा, वर्क होगा इस सिस्टम को असेंबल करने में जितना वर्क किया होगा वो इसकी POTENTIAL ENERGY होगी, ठीक है। तो चलो समझते हैं फिर इसे लाइन बाय लाइन आपको सब एक्सप्लेन करता हूँ मैं। Consider first the system, uh, simple case of two charges Q1 and Q2 with pos-, position vector R1 and R2 related to some origin. Okay, तो दो हमारे पास चार्जेस है जिनका जो पोजीशन वेक्टर क्या है ओरिजिन से, R1 और R2 उनकी पोजीशन है एक कोई ओरिजिन से। ओके, ठीक है, R1 और R2 उनकी पोजीशन वेक्टर है। Okay, now let us calculate the work done externally in building up this configuration. This means that we consider the charges Q1 and Q2 initially at infinity and determine the work done by external agent to bring the charges to the given location. ठीक है, तो इसको असेंबल करने के लिए, चार्जेस को यहाँ पर इन पोजीशन में लाने के लिए, R1 R2 पोजीशन वेक्टर में लाने के लिए, इस पोजीशन में लाने के लिए हमें कितना वर्क करना पड़ा, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, सपोज ये दोनों क्या आते हैं इन्फिनिटी से लेके आते हैं इनको एक एक करके, ठीक है। सपोज इस पॉइंट पे जो हम आर वन बोल रहे हैं जिसकी पोजीशन यहाँ पर इन्फिनिटी, इन्फिनिटी से मैं लेके आया पहले चार्ज को, पहले चार्ज को इन्फिनिटी से लेके आया इस पॉइंट पे, ठीक है, क्यू वन चार्ज को लेके आया, तो मुझे बताओ कितना वर्क करना पड़ा हमें, तो आंसर है जीरो वर्क करना पड़ा। क्यों जीरो वर्क करना पड़ेगा? क्योंकि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर तो कोई पोटेंशियल ही नहीं था, यहाँ पर कोई ना चार्ज है ना इलेक्ट्रिक फील्ड है, क्योंकि यहाँ कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं थी, यहाँ कोई पोटेंशियल नहीं था बेसिकली, तो कोई हमें वर्क नहीं करना पड़ा, ठीक है, कोई रिपल्सिव फोर्स नहीं था ना, जैसे तभी तो इसके अगेंस्ट ही तो वर्क करना पड़ता, इसलिए हमें कोई वर्क नहीं करना पड़ा, ठीक है। तो क्यू वन को लाने के लिए हमें कोई वर्क नहीं करना पड़ा, ठीक है, तो ये यहाँ आ गया आर वन पे, ओके। लेकिन जब मैं क्यू टू को लेके आऊँगा, अब क्यू वन को लेके आ गया इस पॉइंट पे, अब मैं आर टू पे क्यू टू को लेके आ रहा हूँ, तब मुझे वर्क करना पड़ेगा, बिल्कुल करना पड़ेगा। क्यों? अब इस क्यू वन की वजह से इस पॉइंट पे क्या है, इस पॉइंट पे जब इसे ए बोलता हूँ इसे बी बोलता हूँ, बी पॉइंट पे एक पोटेंशियल है क्यू वन की वजह से, ठीक है। बेसिकली यह क्या होगा, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, ओके, इलेक्ट्रिक फील्ड मतलब इस पर क्या लगाएगा वो, हम एक रिपल्सिव फोर्स लगेगा, अगर वो दोनों सपोज दोनों चार्ज पॉजिटिव है, ठीक है, तो रिपल्सिव फोर्स लगेगा, उसके अगेंस्ट मुझे वर्क करना पड़ेगा, ठीक है।
तो इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, यहाँ पर एक पोटेंशियल है, बी पॉइंट पे एक पोटेंशियल है क्यू वन की वजह से, तो उसके अगेंस्ट हमें तो हमें वर्क करना पड़ेगा। ओके, सो कितना वर्क करना पड़ेगा, तो that is, हमने हमने पढ़ा था ना पोटेंशियल होता क्या, potential work done per unit charge, तो कितना वर्क करना पड़ेगा हमें, पोटेंशियल कितना उस पॉइंट पे इंटू जो चार्ज हम लेके आ रहे हैं, मतलब कितना वर्क करना पड़ेगा हमें क्यू टू को लाने के लिए उस पॉइंट पे, उस पॉइंट पे कितना पोटेंशियल है, तो पोटेंशियल किसकी वजह से, पहले चार्ज की वजह से वी वन, और दूसरा चार्ज कितना है क्यू टू, है ना। तो इतना वर्क करना पड़ेगा मुझे दूसरे चार्ज को उस पॉइंट पर लाने के लिए, ठीक है। पहले चार्ज पे कोई वर्क नहीं, दूसरे चार्ज पे इतना वर्क, ठीक है। तो देखते हैं sir. Okay, suppose first the charge Q2 is brought from infinity, brought from infinity to the point R1. There is no external field against which work need to be done, है ना, कोई भी एक्सटर्नल फील्ड नहीं है, ठीक है। So work done in bringing Q1 from infinity to R1 is zero, मैंने अभी एक्सप्लेन किया। This charge produces a potential in space given by, ठीक है। अब देखो ये क्या करेगा, एक पोटेंशियल डेवलप करेगा उस पॉइंट पे, ठीक है। उस पॉइंट, सपोज पी पॉइंट की बात कर रहा हूँ, किसी भी पॉइंट की बात कर रहा हूँ, जनरल पॉइंट की, तो वहाँ क्या कर रहा है ये, ये इतना पोटेंशियल जनरेट कर रहा है, ओके, प्रोड्यूस कर रहा है वी वन पोटेंशियल। क्या होता है पोटेंशियल का formula, one point four pi epsilon naught Q one upon जो डिस्टेंस है जिस पॉइंट पे हम कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है। तो where R one P is the distance of the point P in space from the location Q, है ना। एक पॉइंट है, ये हमारे चार्ज क्यू वन था और ये पी पॉइंट है सपोज, तो यहाँ पर कितना ये, ये आर वन पी हो गया, है ना। पोटेंशियल को हम लोग देख चुके हैं। From the definition of potential, work done in bringing charge Q2 from infinity to the point is Q2 times the potential at R2 due to K1. हाँ, अभी मैं, अभी मैंने एक्सप्लेन किया वर्क डन कितना हो जाएगा, क्योंकि V into Q है ना, इस पॉइंट पे कितना पोटेंशियल है इंटू सेकंड चार्ज का मैग्नीट्यूड, ओके। ये बेसिकली पोटेंशियल की डेफिनेशन से आ जाएगा ये। और वी वन कितना है, वी वन की वैल्यू हमने देखी अभी, ठीक है। देखो अब तो वी वन इस पॉइंट पे क्यू वन की वजह से इस पॉइंट पे कितना चार्ज पोटेंशियल होगा, तो one upon four pi epsilon naught Q one upon ये डिस्टेंस क्या है, इसको मैं आर वन टू बोल रहा हूँ, ठीक है। जैसे पी के लिए मैं आर वन पी बोल रहा था ना, तो इस पॉइंट के लिए आर वन टू बोल रहा हूँ, ओके, और इंटू क्यू टू कर दूंगा, तो ये क्या आ गया, वर्क डन आ गया। तो इतना वर्क करना पड़ा मुझे, ठीक है, इस सिस्टम को असेंबल करने के लिए, ओके। और ठीक है, where R one two is the distance between P one and two, okay. Since electrostatic force is conservative, the work gets stored in the form of potential energy of the system, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्या कंजर्वेटिव है, मतलब कंजर्वेटिव क्या होता है, पाथ पे डिपेंड नहीं करता, ठीक है, पाथ इंडिपेंडेंट है, यानी कि आप जैसे कि ग्रेविटेशनल फोर्स है ना, कंजर्वेटिव फोर्स, आप क्या करो, एक बॉक्स, एक वेट को आप चाहे इस पॉइंट से या इस पॉइंट से लेके आओ, है ना, तो फ़र्क नहीं पड़ता किसी भी पॉइंट से लेके आओ, पाथ पे डिपेंड नहीं करता, बस पॉइंट पे डिपेंड करता है, एंड और फाइनल और इनिशियल पॉइंट पे डिपेंड करता है तभी, है ना। तो वो कंजर्वेटिव फोर्स है, पाथ इंडिपेंडेंट है, ठीक है। या फिर कंप्लीट सर्कल का, कंप्लीट राउंड का, कंप्लीट साइकिल में वर्क डन कितना हो जाता है, टोटल वर्क डन जीरो हो जाता है, ऐसा भी बोल सकते हैं कंजर्वेटिव। तो ये भी कंजर्वेटिव फोर्स है, ठीक है। तो इसमें किसमें स्टोर हो जाएगा ये, एज POTENTIAL ENERGY स्टोर हो जाएगा, ठीक है। जो वर्क हम करेंगे वो POTENTIAL ENERGY स्टोर हो जाएगा। Thus the potential of the system of the two charges Q1 and Q2 is इतना, तो वर्क डन कितना हो जाएगा, जितना पोटेंशियल आया, POTENTIAL ENERGY आई, उस वर्क डन हुआ, वो क्या हो जाएगा, potential energy U is equal to one upon four pi epsilon naught Q one upon Q, Q one Q two upon R one two. Okay, obviously Q2 was brought first to its present location and Q1 brought later, the potential energy would be same, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि पहले चार्ज को लाएँगे तब भी ऐसा होगा, दूसरे चार्ज को भी पहले लाएँगे तो क्या करेंगे उसमें, फिर Q2 की वजह से पोटेंशियल निकालेंगे, वो कितना हो जाएगा, फिर Q2 की वजह से one upon four pi epsilon naught Q two upon R one, है ना, आर जो भी डिस्टेंस है, इंटू फिर क्या कर देंगे हम, फिर इसको, इस पोटेंशियल को क्यू वन चार्ज से मल्टीप्लाई करते हैं, अगर दूस-, पहले चार्ज को बाद में लेके आते हैं तो, ठीक है, तो फ़र्क नहीं पड़ेगा। More generally the potential energy expression equation 2.2 is unaltered whatever way the charges are brought to the specified location, ठीक है। तो किसी भी लोकेशन, अ, कैसे भी लेके आए हम, ठीक है, फ़र्क नहीं पड़ेगा, अ, because of the path independence of the work for electrostatic force, है ना। कंजर्वेटिव फोर्स है, पाथ पे डिपेंड नहीं करता, तो किसी भी लोकेशन से फ़र्क पड़ता है कि किस पॉइंट पे लेके आ रहे हैं, बस वो डिपेंड करता है, पॉइंट पे डिपेंड करता है किस पॉइंट पे लेके आ रहे हैं, पाथ पे डिपेंड नहीं करता। Okay, now equation 2.22 is, is true for any sign of Q1 and Q2. If Q1 Q2 is greater than 0, potential energy is positive, ठीक है। तो देखो अब Q1 और Q2 अगर ग्रेटर देन 0 है मतलब दोनों सेम चार्जेस है, ठीक है, दोनों सेम चार्जेस मतलब पॉजिटिव है इधर या नेगेटिव, तभी तो ये ग्रेटर देन 0 आएगा, है ना, माइनस माइनस प्लस होता है, प्लस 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 होता है, तभी तो 0 से बड़ा आएगा, तो POTENTIAL ENERGY तो पॉजिटिव आएगी, ठीक है। यू क्या आएगा तब, अगर दोनों सेम चार्जेस है तो पॉजिटिव आएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब होगा कि क्या है, there is repulsion, repulsive, the charges will repel each other, ठीक है। देखेंगे इसे कैसे। This is as, as expected since for like charges electroforce is repulsive and a positive amount of work is needed to be done against this force to bring the charges from infinity to in-, infinite distance apart, ठीक है। अ, ठीक है, तो देखो क्या होगा अब इसमें, तो यू अगर पॉजिटिव आता है, हमें पता है ना POTENTIAL ENERGY जितनी कम होगी, जितनी नेगेटिव में होगी, जितनी कम होगी, उतना सिस्टम स्टेबल रहता है, ठीक है। और इसमें पॉजिटिव है मतलब रिपल्सन है, ठीक है, ये चार्जेस क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, ठीक है। और दूसरी बात, दूसरी बात तो ये है कि हमें क्या करना पड़ा, इसमें वर्क हमें करना पड़ा, इन सिस्टम, इन चार्जेस को साथ में लाने के लिए वर्क हमें करना पड़ा, एक्सटर्नल वर्क करना पड़ा, ठीक है। लेकिन अगर आप भी देखेंगे हम, जब क्या होगा, तो अब क्या करेंगे, जब हम चार्जेस को साथ में ले गए तो अब साथ में लेके आए, अब इसमें POTENTIAL ENERGY स्टोर है, तो अगर इनको फ्री छोड़ देते हैं चार्जेस को, तो ये POTENTIAL ENERGY क्या हो जाएगी, अब इनमें रिपल्शन होगा और ये POTENTIAL ENERGY यूज़ हो जाएगी इनको दूर करने में, ठीक है। अब जो सिस्टम है ये दोनों चार्जेस एक दूसरे पे वर्क करें, एक दूसरे पे फोर्स लगाएँगे, वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे, ठीक है। तो POTENTIAL ENERGY वहाँ कन्वर्ट हो जाएगी, सिस्टम जब वर्क करेगा, ओके, ठीक है। इसके बाद okay, now for unlike charges Q1 and Q2, uh, the electrostatic force is attractive. Uh, in this case a positive amount of work is needed against this force to take the charges from given location to infinity, ठीक है। ऑब्वियसली बात है कि अगर क्या होगा, जब मैंने अभी बता दिया, तो अगर प्लस माइनस क्यू है प्लस क्यू है, तो इनको सेपरेट करने के लिए, है ना, एक सिस्टम बना रखा है हमने, इनको सेपरेट करने के लिए अब हमें वर्क करना पड़ेगा। सेपरेट करने के लिए पहले केस में सिस्टम वर्क करेगा, ठीक है, सेपरेट करने के लिए, है ना, खुद ही वो रिपेल करेंगे। इसमें ये अट्रैक्ट कर रहे हैं अट्रैक्टिव फोर्सेस में, मतलब जिसमें you negative है उसमें क्या है, अगर हमें इनको सेपरेट करना है तो हमें वर्क करना पड़ेगा, ओके। इनमें अट्रैक्टिव फोर्सेस है। अट्रैक्टिव फोर्सेस क्यों है, देखो समझो इस चीज़ को, है ना, क्योंकि क्या चाहता है ये माइनस प्लस क्या चाहता है, स्टेबल होना चाहते हैं। स्टेबल कैसे होगा, चार्जेस से स्टेबल होने के लिए न्यूट्रल होना चाहते हैं, माइनस प्लस अट्रैक्ट करेंगे दूसरे को, न्यूट्रल हो जाएँगे, ओके, तभी तो स्टेबिलिटी आएगी, ठीक है। तो ये जब you negative है तो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है, ठीक है, ओके। तब हमें करना पड़ेगा वर्क इनको सेपरेट करने के लिए, हमें दूर ले जाने के लिए वर्क करना पड़ेगा। सिस्टम क्या चाह रहा है कि पास आ जाइए, जो दोनों चार्जेस चाह रहे हैं कि पास आ जाए और न्यूट्रल हो जाए एक दूसरे में, ठीक है, माइनस प्लस मिलके न्यूट्रल हो जाए, ऐसा चाह रहा है, ठीक है। तो वर्क तब ये माइनस प्लस पास आने के लिए वर्क सिस्टम कर रहा है, क्योंकि दोनों चार्जेस कर रहे हैं, पास आना चाह रहा है, अट्रैक्टिव है फोर्सेज में, और हमें सेपरेट करना है तो हमें वर्क करना पड़ेगा, ठीक है। ये बात थोड़ा सोचोगे तो समझ में आने लगेगा, ठीक है, ओके। नाउ इसके बाद in other words a negative amount of work is needed to reverse the path, ठीक है। तो वही चीज़ मैंने बोली, अगर पास, दूर करने के लिए हम वर्क फोर्स लगा रहे हैं और अगर उनको पास लाना है तो, तो, तो इनके पाथ को रिवर्स करना है, इन्फिनिटी से लेके आना है तो नेगेटिव वर्क करना पड़ेगा, मतलब तब सिस्टम ही करेगा, ये दोनों चार्जेस ही एक दूसरे को माइनस वर्क करना पड़ेगा, ठीक है, ये सिस्टम ही वर्क करेगा इसमें, okay. So the POTENTIAL ENERGY negative, ठीक है, ये तो मतलब होता है नेगेटिव पोटेंशियल का, नेगेटिव POTENTIAL ENERGY का, ठीक है। Now equation 2.22 is easily generalize for a system of any number of point charges, ठीक है। तो हमने एक दो पॉइंट चार्ज के लिए समझा, अब ये हम कितने भी नंबर ऑफ चार्जेस के लिए कर सकते हैं। Let us calculate the POTENTIAL ENERGY of a system of three charges Q1, Q2 and Q3 located at R1, R2 and R3 respectively, ठीक है। तो अब क्या है, तीन चार्जेस थे Q1, Q2, Q3 जो R1, R2, R3 location पर सिचुएटेड है, ठीक है। ओरिजिन की पोजीशन वेक्टर ये है।
तो इनके लिए कितना वर्क हमें, कितना POTENTIAL ENERGY होगी। देखो फिर से सिंपल सा लॉजिक है। सबसे पहले हम पहले चार्ज को लाए, जब दूसरे चार्ज नहीं थे इस पॉइंट पे, तब कोई वर्क नहीं करना पड़ा, ठीक है। अब दूसरे चार्ज को लाए तो कितना वर्क करना पड़ा, अभी जो हमने निकाला, ठीक है, इतना वर्क आ जाएगा जो अभी हमने निकाला। इसके बाद तीसरे चार्ज को लाएँगे तो तीसरे चार्ज में क्या होगा, इस पोजीशन पे इसकी वजह से पोटेंशियल होगा वी वन, इसकी वजह से पोटेंशियल होगा वी टू। तो हमें उस चार्ज पे कितना वर्क करना पड़ेगा, वी वन की वजह से जो पोटेंशियल डेवलप हुआ तो वी वन क्यू थ्री और इसकी वजह से वी टू क्यू थ्री, ठीक है। तो ये वर्क भी ऐड हो जाएगा उसमें, तो टोटल वर्क क्या आ जाएगा वी वन, तो पहले तो हमने निकाली नहीं ना, V one Q one, V one Q two plus V one Q three और वी टू क्यू थ्री, ठीक है। तो ये वर्क हो जाएगा जितना हमें वर्क करना पड़ेगा सिस्टम को लाने के लिए, और यही इस सिस्टम की POTENTIAL ENERGY हो जाएगी, ठीक है। तो equation 2.2, okay, to bring Q one first from infinity to R one no work is required. Next we bring Q two from infinity to R two as before, work done in this step is, ठीक है। तो वही कितना वर्क आ जाएगा दूसरे, जब दूसरे चार्ज को ला रहे हैं पहले, ठीक है, पहला चार्ज हम लेके आ गए हैं तो Q two V one, okay, R two position पे, तो अभी हमने निकाला था one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R one two, ठीक है। अब बहुत ईजी है, सेम वैसे ही है। तो charges Q one and Q two produce a potential which at any point is इतना, ठीक है। अब क्या होगा, चार्ज वन टू भी क्या कर रहे हैं, अब इनकी वजह से तो पोटेंशियल है, और कितना पोटेंशियल इनकी वजह से one upon four pi epsilon naught Q one upon R one P plus Q two upon R two P, ये किसी एक जनरल पॉइंट पे ये पोटेंशियल है, ये दोनों चार्जेस की वजह जो हम लेके आ गए, ठीक है, किसी भी पॉइंट पे। और तो work done in work done next in bringing Q3 from infinity to the point R3 is Q3 times the V1 and V2 at R3, ठीक है। तो R3 पे क्या है, R3 पे इन दोनों चार्ज की वजह से पोटेंशियल है, तो कितना वर्क करना पड़ेगा हमें Q3 को लाने के लिए, इनके पोटेंशियल को Q3 से मल्टीप्लाई कर देते हैं ना। तो Q3 V1 2 क्या आ जाएगा, हमने क्या सिंपली मल्टीप्लाई कर दिया इसको, तो one upon four pi epsilon naught Q one Q three R one three upon R one three plus Q two Q three upon R two three, okay. I hope समझ में आया होगा। और टोटल वर्क क्या हो जाएगा, तीनों को ऐड कर दो, मतलब ये 2.25 और 2.23 को ऐड कर देंगे तो टोटल वर्क आ जाएगा। तो total work in assembling the charges at the given location is obtained by adding the work done in different step, ठीक है। टोटल वर्क कितना आ जाएगा, और यही क्या हो जाएगी, POTENTIAL ENERGY हो जाएगी, U is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R one two plus Q one Q three upon R one three plus Q two Q three upon R two three, okay. I hope ये समझ में आया होगा। Again, again because of the conservative nature of the electrostatic force और equivalently the path independence of work done, the final expression for U is independent of the manner in which the configuration is assembled, ठीक है। तो कंजर्वेटिव नेचर है तो किस पाथ से ले गए फ़र्क नहीं पड़ता, किस पाथ से हम लेके आए, कॉन्फ़िगरेशन किस पार्ट में असेंबल किया, किस मैनर में असेंबल किया, फ़र्क नहीं पड़ता, ओके। तो POTENTIAL ENERGY Is characteristics of the present state of configuration and not the way the state is achieved, ठीक है। तो किस प्र-, अभी क्या स्टेट है, चार्जेस अभी कहाँ पर है उस पर डिपेंड करेगी पोटेंशियल, ना कि किस तरह से हम, हमने अचीव किया स्टेट को, उस पर डिपेंड नहीं करती, ठीक है। पाथ इंडिपेंडेंस हो जाएगा, ठीक है। तो ये था पोटेंशियल एनर्जी में, ठीक है। अगर आपको समझ में आया तो फिर हम, अ, नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे किसकी, potential energy of in in an external field, ठीक है, उसकी बात करेंगे। तो लाइक कर देना वीडियो को अगर आपको पसंद आया तो, ठीक है, सब्सक्राइब कर देना। ओके, लास्ट में थैंक्स फॉर वॉचिंग।